वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी लेटेस अबडेट्स पाने के लिए पैल आइकन दबाना ना भूलें आपको पता दे कई दिनों से पारस और माहिरा का वेडिंग कार्ड शोशल मीडिया पर बेहत ज्यादा वाइरल हो रहा है जिसके जानकरी अब माहिरा आपकी मा को लग गई है वही एक वेबसाइड को दिये इंटर्व्यो में माहिरा की मा ने कहीं ये बड़ी बात जी हाँ माहिरा शर्मा के मा ने फाइनली किया रियक्ट माहिरा और पारस के वेडिंग कार्ड पर जब उनसे पूछा गया की आप इस वेडिंग कार्ड के बारे में क्या कहना चाहेंगी तो उन्होंने जवाब दिया की अगर ऐसा कुछ होगा तो बताएंगे हमारे तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं है शादी का बंधन कोई चुपाने वाली बात थोड़ी है कोई चोड़ी थोड़ी की है जब होगी तब हम सब को बता देंगे लेकिन ये कार्ड जोटा है ये तो किसी फैन ने बनाया है क्योंकि उनको इन दोनों की जोड़ी बहुत ज़ादा पसंद है उनका कहना है कि माहिरा अभी बहुत चोटी है और वो पारस के सिर्फ अच्छी दोस है वही माहिरा को करियर में अब और भी आगे जाना है और जब पारस के बारे में पूछा गया माहिरा की मॉम से तो उन्होंने कहा कि पारस उन्हें काफी ज़ादा पसंद है वो माहिरा का ख्याल उनके मा के तरह रखते हैं लेकिन माहिरा और पारस के बीच सिर्फ अच्छी दोस्ती है और दोस्ती से बढ़ कर और कुछ भी नहीं है आपको बता दे माहिरा की मॉम ने तो ये केलियर कर दिया है कि ये कार किसी क्रेजी फैन ने बनाया है क्योंकि फैन्स को माहिरा और पारस की जोड़ी बेहत ज़्यादा पसंद है वेल इस रिपोर्ट पे आपकी क्या राय है आप हमें कॉमेंट वाक्स पर ज़रूर बताए और एंसे जड़ी ऐसी ही अनकहे बाते जानने के लिए आप देखते रहे हमारा चैनल और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना हो लो